दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा गाय भैंस गाभिन पक्का ठहरेंगी। तो दोस्तों, जो आजकल पशुपालन की सबसे बड़ी दिक्कत है, सबसे बड़ी समस्या है कि जो गाय भैंस है वो गाभिन नहीं रुक रही है, जिसके कारण किसानों को पशु पालने में बहुत परेशानी हो रही है और किसान पशु पालना ही नहीं चाहते हैं, बल्कि क्योंकि वो सोचते हैं कि पशुओं में इतनी बीमारियां पैदा हो गई है जिस कारण ये पशुपालन का सौदा घाटे में जा रहा लगातार और खर्चा ज़्यादा हो रहा है और दूध बहुत सस्ता बिक रहा है। तो कुल मिला के ये घाटे का सौदा है पशुपालन और ऊपर से पशु गाभिन नहीं हो रहे हैं कई कई महीने और किसी किसी पशु को तो कई कई साल तक खड़ा करके खिलाना पड़ता है, तो उससे बहुत ज़्यादा खर्च आज के महंगाई के ज़माने में किसानों पर पड़ रहा है। तो उससे किसान पशुपालन को छोड़कर कोई और धंधा करने में ही अपना फ़ायदा समझता है। लेकिन आप चिंता न करें दोस्तों, शीशपाल मलिक है तो don't worry, tension नहीं लेने का। इस समस्या का पक्का हंड्रेड परसेंट, सौ में से सौ परसेंट इलाज हमको मिल गया है और वो इलाज मैं आपके साथ इसी वीडियो में शेयर करूंगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि वो इलाज आपके घर में, आपकी रसोई में ही है और पहली ही बार में आपकी चाहे गाय हो चाहे भैंस हो, वो गाभिन रुक जाएगी, सौ में से सौ परसेंट रुक जाएगी। तो दोस्तों, मैं हूं शीशपाल मलिक और आप देख रहे हैं आप सबका पसंदीदा YouTube channel today farming zone. तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का। और दोस्तों, डेयरी फार्मिंग और पशुपालन की रोजाना की ताज़ा जानकारी भरी वीडियो देखते रहने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट कर ले।
ਨਮਸਕਾਰ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਦਾ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਾਂ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਈ ਕਰੀਏ। ਸਰਸਵਤੀ ਡੇਅਰੀ ਫਾਰਮ ਤੋਂ ਪਵਿੱਤਰ ਤੇ ਲੰਬੜਦਾਰ ਅਸੀਂ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਾਰੇ ਭਰਾਵਾਂ ਨੂੰ।
और दोस्तों, अगर आप फेसबुक पर हमारी ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जो ये पशुओं के गाभिन न होने वाली समस्या है तो इसमें दो चरण आते हैं। एक पहला ये कि पशु हीट में ही नहीं आते हैं, हीट में आते हैं तो साइलेंट हीट में आते हैं, पता नहीं चलता है वो कब हीट में आए और कब उनकी हीट चली गई, वो बोलते ही नहीं है।
और दूसरा दोस्तों, अगर हीट में आ भी जाते हैं तो वो गाभिन नहीं रुकते हैं, बार बार रिपीट होते रहते हैं। चाहे आप उनको इंजेक्शन लगवा लो, सीमन लगवा लो या फिर डायरेक्ट बुल से उनकी मैटिंग करवा लो, डायरेक्ट बुल से, झोटे से, भैंसे से, बैल से उनको गाभिन करवा लो, लेकिन वो गाभिन रुकते ही नहीं है। तो दोस्तों, इस वीडियो के दो चरण हैं। पहले जो आज के वीडियो में आपको बना रहा हूँ उसमें आपको ये बताऊंगा कि अगर आपकी गाय भैंस में इन्फेक्शन है बच्चेदानी में किसी भी प्रकार का और उस कारण से वो हीट में नहीं आ रही है, तो उसके लिए आज की वीडियो में मैं आपको उसका नुस्खा बताऊंगा। दो तरह का नुस्खा है और दोनों ही कामयाब है और दोनों ही आपकी रसोई में मौजूद है। लेकिन जो उसको pregnant रोकने का, गाभिन रोकने का फार्मूला है वो अगली वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में दोनों बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। और पहले ही बहुत सारे भाइयों के कमेंट आते रहते हैं कि सर आप वीडियो बहुत लंबी बनाते हैं, हमारा नेट ख़त्म हो जाता है देखते देखते, तो इसलिए आज ये वीडियो दो पार्ट में मैं बना रहा हूँ। तो पहला पार्ट शुरू करते हैं। पहला पार्ट है कि आपके गाय भैंस गाभिन नहीं रुकती है, उसका प्रमुख कारण यह है कि उसके बच्चादानी में कोई इन्फेक्शन है और उन इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए मैं एक देसी नुस्खा, एक नहीं बल्कि दो देसी नुस्खे बताऊंगा। इसीलिए तो वीडियो लंबी हो रही है, इसीलिए तो मैं दो वीडियो में इस वीडियो को डिवाइड कर रहा हूं। दूसरी वीडियो में उसको गाभिन कैसे रोकना है वो बताऊंगा। चैनल पर बने रहिए। जो नए हैं मेरे भाई, आज पहली बार जो वीडियो देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी दबाकर ऑल पर सेट कर ले। उसे होगा ये हमारी आगे आने वाली सभी वीडियो तुरंत आपके पास पहुंच जाएगी और आप सबसे पहले हमारी वीडियो देखकर उससे फ़ायदा ले सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में जो आपके गाय भैंसों के बच्चेदानी में इन्फेक्शन होते हैं, जिस कारण से वो हीट में नहीं आती है, हीट में आती है भी तो साइलेंट हीट रहती है, पता नहीं चलता, उसका इलाज बताऊंगा। तो उसके दो तरीके हैं। पहला तरीका क्या है? पहला तरीका ये है दोस्तों कि आपने 25 ग्राम हल्दी लेनी है और उसको 25 ग्राम देसी घी में मिला देना है। या मैं दोस्तों आपको बता दूं कि अगर आपकी, आप भैंस के लिए ये उपाय कर रहे हैं तो उसके लिए देसी गाय के घी का उपयोग करें, और अगर आप गाय के लिए ये उपाय कर रहे हैं तो आप भैंस के घी का, देसी घी का उपयोग करें। तो दोस्तों 25 ग्राम हल्दी आपने लेनी है और उसमें 25 ग्राम ही देसी घी मिला देना है। और ये एक दिन की खुराक है दोस्तों, ये आपने अपनी गाय भैंस को खिला देनी है और ये खाली पेट खिलानी है दोस्तों, सुबह खाली पेट। और इतना ही ये खुराक है, जितनी एक दिन दी है उतनी उतनी आपने लगातार सात से दस दिन देनी है। आपकी जो गाय भैंस के बच्चेदानी में इन्फेक्शन है, जिनके कारण वो हीट में नहीं आ रही है, वो सारे इन्फेक्शन ख़त्म हो जाएंगे। दूसरा तरीका दोस्तों वो भी बिल्कुल ऐसा ही है, उसके लिए भी आपने हल्दी लेनी है, क्योंकि हल्दी एंटीबायोटिक का काम करती है, शरीर के सारे इन्फेक्शन ख़त्म कर देती है। तो उसमें आपने थोड़ी ज़्यादा हल्दी लेनी है, डबल हल्दी लेनी है। जी हाँ, आपने 50 ग्राम हल्दी पाउडर लेना है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो हल्दी आप ले रहे हैं वो जो मार्केट में हल्दी पाउडर बिक रहा है वो ना ले, जो गांठों वाली हल्दी है जो कि आप सामने वीडियो में देख पा रहे हैं जिसकी फ़ोटो, ऐसी हल्दी आपने लेनी है 50 ग्राम। इसको आपने कूट कर बारीक पाउडर कर लेना है। और फिर दोस्तों इसमें आपने 100 एम एल सरसों का तेल मिला देना है। सरसों का तेल भी अगर आपके घर का निकलवाया हुआ है तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। और अगर आपके घर का नहीं है तो आप हैफेड का इस्तेमाल कर सकते हैं, हैफेड कंपनी का तेल, क्योंकि घर वाले के बाद हैफेड पर ही विश्वास किया जा सकता है। बाकी तेलों में भी बहुत ज़्यादा मिलावट आ रही है, तो इसीलिए हो सके तो पहले आप अपने घर का जो सरसों का तेल है उसका उपयोग करें। सरसों का नहीं है तो हैफेड का तेल 100 ग्राम आपने लेना है। 100 ग्राम इसलिए कह रहा हूँ दोस्तों, वैसे तो जो लिक्विड चीज़ें होती हैं एमएल में मापी जाती है, लेकिन एमएल को जो हमारे देसी भाई है वो समझते नहीं है। तो 100 ग्राम मैं बोल रहा हूँ, 100 ग्राम सरसों का तेल, उसमें 50 ग्राम हल्दी आपने मिलाकर ये भी आपने सुबह खाली पेट और सात से दस दिन ही लगातार देना है। आपकी जो गाय भैंस है उसकी बच्चेदानी के सारे इन्फेक्शन ख़त्म हो जाएंगे, वो समय पर हीट में आएगी और बोलेगी भी, सबको पता भी चल जाएगा। और गाभिन अब कैसे रुकनी है, क्योंकि हीट में आ जाती है इस तरीके से, फिर उनको गाभिन रोकने के लिए भी जो आपके घर में मौजूद है वही एक तरीका बताऊंगा, अगली वीडियो में बताऊंगा, उसके लिए चैनल पर बने रहे। आगे आप पशुओं की कौन सी समस्या पर, कौन सी बीमारी पर वीडियो चाहते हैं उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें। जिस भी पशुओं की समस्या पर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएंगे उसी के बारे में अगली वीडियो बना दूंगा, उसकी पूरी जानकारी दूंगा, पूरी डिटेल्स बताऊंगा, उसका सौ में से सौ परसेंट, हंड्रेड परसेंट इलाज बताऊंगा।
तो दोस्तों जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाइए, बाजू में जो घंटी का बटन है वो भी दबाकर ऑल पर सेट करते जाइए। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, जल्द ही मिलते हैं एक और नई वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक चैनल पर बने रहिए। तो नमस्कार दोस्तों।